नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, JRF Hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम UGC NET first paper की एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चन सीरीज़ है उसको आपके बीच में कर रहे हैं। और इसमें हमने पहले लेक्चर एक कर लिया है जिसमें हमने 10 क्वेश्चंस को डिस्कस किया था। आज हमारा सेकंड डे है, इसमें हम आगे के जो 10 और क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अगर आपने अभी तक वो पहले वाला लेक्चर्स नहीं देखा है तो आप एक बार उनको भी देख सकते हैं हमारे प्लेलिस्ट में, जिस पे हमने UGC NET paper 1 के नाम से प्लेलिस्ट बनाई है, तो आप वहां पर भी चेक कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप हिंदी विषय में UGC NET या JRF की तैयारियां कर रहे हैं तो आप Hindi Sahitya warta चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पर हम कंप्लीट तैयारियां करवा रहे हैं हर एक यूनिट वाइज। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। और सबसे पहले हम प्रश्न संख्या 11 देख लेते हैं, क्योंकि 10 प्रश्न हम पहले ही डिस्कस कर चुके थे और ये सीरीज़ हमारी लगातार चलती रहेगी जब तक कि UGC NET की परीक्षा हो नहीं जाती। यहाँ पर देखिए प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से शोध के किस प्रकार में मौजूदा स्थितियों में सुधार पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। तो देखिए, रिसर्च एप्टीट्यूड से आपको प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पर यह पूछा गया है कि निम्नलिखित में से शोध के किस प्रकार में मौजूदा स्थितियों में सुधार पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। तो अगर मौजूदा स्थितियों की बात की जाए तो देखिए वहाँ पर जो चीज़ होती है वो होता है आपका क्रियात्मक शोध, या जिसको हम कहते हैं एक्शन रिसर्च। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक्शन रिसर्च या रिसर्च के टाइप जो हैं, टाइप ऑफ टाइप्स ऑफ रिसर्च, उनके बारे में आपको जानकारी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि रिसर्च के प्रकार से और इसके अलावा जो अनुसंधान की जो विशेषताएं हैं वहाँ से प्रश्न बनने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है, है ना, क्योंकि किस तरीके से इनको वर्गीकरण किया जाता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा क्रियात्मक शोध। तो क्रियात्मक शोध में क्या होता है कि मौजूदा स्थितियों में सुधार पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। अगर हम बात करें देखिए मौलिक शोध की, तो मौलिक शोध में आपका क्या होता है देखिए, यह भी मूलतः क्या है, ज्ञान के जो वर्तमान संग्रह में वृद्धि के लिए होता है। तो एक चीज़ तो इसमें भी है कि वर्तमान जो संग्रह में वृद्धि के लिए है ज्ञान के मौलिक भी आपका रिसर्च, लेकिन इस पर थोड़ा सा अंतर हमें देखने को मिलेगा। और दूसरी चीज़ है आपका व्यवहारिक जो शोध है। व्यवहारिक शोध को करने से पहले देखिए मौलिक शोध में कुछ और चीज़ें हैं कि इससे क्या होता है, आपका सिद्धांत और जो अवधारणाएं होती हैं वो विकसित होती हैं मौलिक शोध से, ठीक है। और यह अकादमिक दृष्टिकोण से ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है, जो आपका कौन होता है, मौलिक शोध होता है। अगर हम बात करें व्यवहारिक अनुसंधान की, या जिसको हम कहते हैं अप्लाइड रिसर्च, तो अप्लाइड रिसर्च क्या है देखिए, इसमें आपका जो व्यवहारिक अनुसंधान है विशिष्ट एवं जो व्यवहारिक समस्याओं को समाधान करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। दूसरी चीज़ इसमें जो महत्वपूर्ण होती है, यह नीति निर्धारण और प्रशासन और किसी घटना को समझने के लिए उपयोग किया जाता है। तो देखिए कौन-कौन सी चीज़ें इसमें, नीति निर्धारण, प्रशासन और किसी की और किसी घटना को समझने के लिए इसका उपयोग किया जाता है आपका व्यवहारिक रिसर्च का, या जिसको हम अप्लाइड रिसर्च कहते हैं, ठीक है।
और जो तीसरी चीज़ है इसमें देखिए, ये मेनली क्या है आपका मौलिक अनुसंधान के आधार पर ही किया जाता है। तो ये दोनों चीज़ें क्या है एक तरीके से ही, अगर हम इन तीन चीज़ों को देखें, जो आपका मौलिक शोध है, व्यवहारिक शोध है और क्रियात्मक शोध है, तो ये सब तीनों के तीनों किसके आधार पर अनुसंधान का वर्गीकरण होता है। देखिए ये परिणाम के आधार पर हम देखते हैं कि जो रिसर्च है या अनुसंधान है उसका वर्गीकरण दो तरीके से किया जाता है परिणाम के आधार पर। एक है आपका मौलिक, दूसरे आपका व्यवहारिक। और व्यवहारिक शोध के अंतर्गत ही आपका क्या आता है, क्रियात्मक शोध आता है, जिसको हम एक्शन रिसर्च कहते हैं। ठीक है, तो परिणाम के आधार पर हैं ये मेनली तीन। पहले इसके दो आगे पार्ट्स होंगे, मौलिक और व्यवहारिक, और व्यवहारिक से निकलेगा आपका क्रियात्मक शोध। अब बात आती है चौथा जो आपका प्रयोगात्मक शोध है। तो प्रयोगात्मक शोध के बारे में हमने पीछे वाले लेक्चर में विस्तार से बात कर ली थी कि प्रयोगात्मक शोध किसके अंतर्गत आता है। तो ये आता है उद्देश्यों के आधार पर। अगर हम रिसर्च रिसर्च के टाइप की बात करें तो ये कितने हैं, चार पांच प्रकार से ये होते हैं, जिसमें वर्णनात्मक होता है, से संबंधित होता है, और आपका व्याख्यात्मक, समन्वेषी और प्रायोगिक। तो ये पांच प्रकार होते हैं आपके उद्देश्यों के आधार पर। ठीक है, तो इस यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका एक्शन रिसर्च, मतलब विकल्प नंबर तीन। अब हम जान लेते हैं ढंग से कि आपका जो एक्शन रिसर्च है वो क्या है, या जिसको क्रियात्मक शोध कहते हैं। तो यहाँ पर लिखा गया है देखिए, एक्शन रिसर्च एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें अध्यापक अपनी कक्षा शिक्षण प्रक्रियाओं का आकलन करता है तथा बेहतर कक्षा प्रक्रियाओं की खोज करता है। तो देखिए कक्षा की बात की गई है तो वो क्या है, मौजूदा ही स्थिति होगी ना, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है कि ये मौजूदा स्थितियों का क्या करता है, एक तरीके से आकलन करता है। ठीक है, आगे है देखिए क्रियात्मक शोध की जो मुख्य विशेषताएं क्या-क्या हैं, इसमें है शिक्षा आदि जो व्यवहारिक क्रियाओं की दैनिक समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। तो किन किन चीज़ों का इसमें अध्ययन किया जाता है, जो शिक्षा आदि जो व्यवहारिक क्रियाएं हैं, दैनिक जो समस्याओं का अध्ययन इसमें किया जाता है कि दिन को या क्लास के समय जो चीज़ें आती हैं उसको हम क्या कर सकते हैं, इसमें अध्ययन कर सकते हैं। दूसरी जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए इसमें परिस्थिति प्रधान अनुसंधान, इसे परिस्थिति प्रधान अनुसंधान भी कहते हैं। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि किस अनुसंधान को परिस्थिति प्रधान अनुसंधान भी कहा जाता है, तो ये आपका क्रियात्मक शोध या एक्शन रिसर्च को ही कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें उन परिस्थितियों पर अधिक ध्यान दिया जाता है जिनमें समस्या का जन्म होता है। ठीक है, और इस शोध का संबंध यथार्थ से होता है, समस्या के मूर्त रूप का अध्ययन ही शोधकर्ता के द्वारा होता है। तो ये था आपका एक्शन रिसर्च। और इसके अलावा मौलिक और व्यवहारिक और आपके प्रयोगात्मक शोध क्या-क्या हैं, ये चीज़ें भी मैंने आपको यहाँ पर कवर अप करवा ली हैं। आई होप आप सब लोगों को समझ आ रहा होगा दोस्तों। अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमसे कह सकते हैं। और चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या बारह है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है? तो देखिए अब जो दूसरा है ये आपका फर्स्ट यूनिट से ही प्रश्न रखा गया है कि आपका जो शिक्षण का उद्देश्य, तो देखिए शिक्षण का उद्देश्य भी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये सिंपल सा प्रश्न है, थोड़ा सा आपको इसको समझने की ज़रूरत थी। तो देखिए ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा शिक्षण का उद्देश्य है। पाठ्यक्रम के अनुसार सूचनाएं प्रदान करना, चलिए ये थोड़ा बहुत हम मान सकते हैं कि ये हो सकता है। दूसरा है छात्रों की चिंतन शक्ति का विकास करना, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे मेन चीज़ क्या है, छात्रों की जो चिंतन शक्ति का विकास करना है, यही क्या माना जाता है, शिक्षण का मेन उद्देश्य माना जाता है। छात्रों को टिप्पणियाँ लिखवाना, तो छात्रों को परीक्षा के लिए तैयार करना, ये उतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। सबसे ज़्यादा जो तवज्जो दी गई है वो किसको है, सबसे उचित इसका जो उत्तर होगा वो होगा छात्रों की जो चिंतन शक्ति है उसको बढ़ाना। तो आप देखते हैं कि नेट की परीक्षा में इस तरीके से प्रश्न पूछे ही जाते हैं जहां पर संभावना एक की भी होती है, दो की भी होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा जिस प्रश्न या विकल्प की संभावना होती है हमें उसको ही करना है और इससे ज़्यादा कम हमें नहीं रहना है, मतलब जो सबसे ज़्यादा हो वही करना है। तो यहाँ पर होगा छात्रों की जो चिंतन शक्ति है उसका विकास करना। अब है देखिए इसके पश्चात जो आपके शिक्षण के उद्देश्य हैं। अगर हम देखें कि शिक्षा के जो उद्देश्य हैं देखिए, है ना, शिक्षण के, वो मेनली दो भागों से विभाजित किया जाता है उनको। एक तो आता है आपका ब्लूम द्वारा जो किया गया वर्गीकरण है, ठीक है, जो जो तो ब्लूम द्वारा वर्गीकरण किया गया है, देखिए इसमें क्या कौन सी चीज़ है, इसमें इनको हम कई बार ट्रिपल एच के नाम से भी जानते हैं, जैसे हेड जिसको हम ज्ञानात्मक कहते हैं, उसके बाद हार्ट है जिसको भावनात्मक कहते हैं, और हैंड है जिसको हम मनोसंचालित कहते हैं। तो एच एच एच, तो ये किसने दिया था, ब्लूम ने इस वर्गीकरण को किया था। तो ज्ञानात्मक जो ज्ञान क्षेत्र है, उसके बाद भावनात्मक ज्ञान क्षेत्र है, उसके बाद आपका मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र है। तो ये तीन तरीके से विभाजित किसने किया है आगे, उसको ब्लूम ने किया है कि शिक्षण के ये ये उद्देश्य हो सकते हैं। ज्ञानात्मक क्षेत्र की अगर हम बात करें तो इसमें इन्होंने ज्ञान, बोध, उपयोग, जो आपके एनालिसिस की और सिंथेसिस की और इवेल्युएशन जो आपका मूल्यांकन है, तो ये तीन चार चीज़ें इसके उद्देश्य मानते हैं। जैसे नॉलेज हो गया, है ना, कॉम्प्रिहेंशन हो गया, एप्लीकेशन, ये सारी चीज़ें किस में आती है आपकी, ये आती है ज्ञानात्मक में। उसके बाद दूसरा जो आपका भावात्मक ज्ञान क्षेत्र है, देखिए भावात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत भी इन्होंने तीन चार चीज़ों को रखा हुआ है, जिसमें आपका जैसे आग्रहण जिसको हम सुनने की इच्छा कहते हैं, प्रतिक्रिया या, या रिस्पॉन्डिंग, तो ये सब उद्देश्य भी इसके माने गए हैं। वैल्यूइंग, अगर आपके पास कोई भी बुक है तो वहाँ पर आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी ज्ञानात्मक क्षेत्र और भावात्मक क्षेत्र में। आखिर में आता है आपका जैसे मनोसंचालित क्षेत्र, तो मनोसंचालित क्षेत्र को देखो क्या कहते हैं आपका, मनोयोगात्मक या मनोप्रेरक क्रियात्मक ज्ञान क्षेत्र भी इसको हम कहते हैं, ठीक है। मुख्य रूप से अगर बात करें तो ये तकनीकी कौशल के अधिग्रहण से ही संबंधित माना जाता है, ठीक है, क्लियर है। तो इसमें हम देखते हैं कि जैसे आपका इमिटेशन हो गया है ना, मैनिपुलेशन जिसको हम कार्य साधन या हस्त कौशल भी कहते हैं, ये सारी चीज़ें किस में आती हैं आपके, ये आती हैं मनोसंचालित आपका जो ज्ञान क्षेत्र है उसमें। और इसके साथ ही साथ जो आपका जो स्पष्ट अभिव्यक्ति है और प्रकृतिकरण, नेचुरलाइजेशन, ये सारी चीज़ें किसमें आती हैं, ये आपकी मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र में आती है। तो अलग-अलग तरीके से दो भागों में इसको विभाजित किया गया है कि जो शिक्षण के उद्देश्य हैं, एक तो ब्लूम द्वारा वर्गीकरण किया गया है, ब्लूम ने तीन तरीके से इसको विभाजित किया है, ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र के रूप में, और अलग-अलग तरीके से भी इनको आगे विभाजित किया है। तो यहाँ पर मेनली सिंपल थोड़ी-थोड़ी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपने इसको विस्तार से देखना है तो आपके पास कोई भी फर्स्ट पेपर की बुक होगी तो आप उसको पढ़िए। हालांकि मैंने पहले आपको बता दिया था कि आपने कौन सी बुक को पढ़ना है। और दूसरा जो इसमें है देखिए, गैग्ने और ब्रिग्स द्वारा किया गया वर्गीकरण। तो इन्होंने भी आप गैग्ने और ब्रिग्स द्वारा किया गया जो वर्गीकरण है देखिए, ये इन्होंने चार पांच तरीके से किया है। इनका मानना यह है कि जो शिक्षण है उसके उद्देश्य जो है अलग अलग हैं और कौन कौन से। सबसे पहले उसमें उन्होंने माना कि जो बौद्धिक कौशल है वो है इसका उद्देश्य। दूसरा आपका ज्ञानात्मक जो रणनीतियाँ हैं जिसको हम कॉग्निटिव स्ट्रेटजीज कहते हैं वो है। फिर आपका जो मौखिक संरचना है जिसको ओरल इंफॉर्मेशन है, ये भी इसका एक उद्देश्य ये मानते हैं। मनोदृष्टि जिसको हम एटीट्यूड कहते हैं, ये भी कौन मानते हैं, गैग्ने मानते हैं। तो हो सकता है इस तरीके से तीन चार चीज़ें आपको विकल्प में दे दी जाए या प्रश्न में ही इस तरीके से पूछा जाए कि गैग्ने और ब्रिग्स के द्वारा किया गया शिक्षण उद्देश्य का जो वर्गीकरण कौन सा है या कौन सा नहीं है। तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इनके गैग्ने, ब्रिग्स और ब्रिग्स के द्वारा जो वर्गीकरण है वो है आपका बौद्धिक कौशल, ज्ञानात्मक रणनीतियाँ, मौखिक सूचना और आपका मनोदृष्टि, साथ ही साथ इसका संचालन तंत्र और जो शारीरिक क्षमता है, यही शिक्षण के उद्देश्य माने जाते हैं गैग्ने और ब्रिग्स के द्वारा। तो चलिए दोस्तों, ये हो गया शिक्षण के महत्वपूर्ण उद्देश्य। इसके अलावा भी शिक्षण से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, शिक्षण के जो सिद्धांत हैं, है ना, तो शिक्षण की जो विधियां हैं, है ना, तो इसके बारे में भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये भी आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तेरह है। देखिए इस तरीके से आपने देखा कि जो रिलेशन वाले जो प्रश्न हैं ये भी पूछे जाते हैं, है ना, तो इसको भी निकालना आपको आना चाहिए। ये बहुत ही सिंपल होता है, इसको बिल्कुल ठहर के आप करेंगे तो ज़्यादा दिक्कत आपको इसमें नहीं आती है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि इसको हमने किस तरीके से करना है। यहाँ पर प्रश्न देखिए क्या पूछा गया है, पी आर के पिता हैं, ठीक है, और एस क्यू के पुत्र हैं, टी पी के भाई हैं, यदि आर एस की बहन है तो क्यू का टी से क्या रिश्ता है। तो ये देखिए क्या बोल रहा है आपका जो पी क्या है वो आर के पिता हैं। यहाँ पर आगे हम अगली स्लाइड में देखेंगे कि इसका जो सही उत्तर क्या होगा और किस तरीके से इसको करते हैं। यहाँ पर इसका उत्तर आपको बता देता हूँ। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा भाभी, विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। चलिए अब हम देख लेते हैं ये कि किस तरीके से ये इसका उत्तर भाभी निकला है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या बोला है इसने कि P क्या है, आर के पिता हैं। तो ये जो P है देखिए ये क्या है, इस आर के पिता हैं, ठीक है। तो आर के पिता कौन है, P हैं। फिर दूसरी जगह ये लोग बोल रहे हैं कि S क्या है, ये Q के पुत्र हैं। तो यहाँ पर S है, ठीक है, और ये क्या है, Q का पुत्र है, ठीक है। ये आगे अलग से लिख दिया हमने था इसको। फिर है टी पी के भाई हैं, तो ये जो P हमारे पास ऑलरेडी पहले है तो इसका भाई ये है, ठीक है, टी है। यदि आर एस की बहन है तो ये दोनों क्या हो गए, बहनें हो गए, और ये ऊपर वाले इनके क्या हो गए, ये अगर आपस में बहनें हैं तो इसका मतलब क्या है कि ये दोनों क्या है, पति पत्नी है, पी और क्यू, ठीक है। तो अब आगे ये कहते हैं कि तो क्यू का टी से क्या रिश्ता है, तो यहाँ पर क्यू है, यहाँ पर टी है। तो अगर आपके पी और क्यू क्या हैं, ये आपका वैवाहिक जोड़ा है, तो टी को क्या कह रहे हैं, ये ये क्या है, पी का भाई है। तो इसका मतलब ये है कि पी क्या है, ये टी का भाई है और क्यू उसकी पत्नी है, तो इसका इससे रिलेशन क्या होगा, भाभी का होगा, है ना, कि भाई की पत्नी क्या है, भाभी है। तो इस तरीके से इसका जो सही उत्तर क्या होगा आपका, भाभी होगा। क्लियर है? तो इस तरीके से इसको सही से प्रश्न को करना है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी दशमलव संख्या सैंतालीस का दोहरा समानार्थी या बाइनरी इक्विवेलेंट या बाइनरी जो समतुल्य हम कहते हैं जिसको, कि कौन सी दशमलव संख्या सैंतालीस का दोहरा समानार्थी है। तो ये वाला प्रश्न भी दोस्तों Ugc Net की परीक्षा में लगातार परीक्षा में पूछा जाता है और इसको करने की भी एक सिंपल सी ट्रिक है, वो मैं आपको बीच में बताता हूँ। हालांकि दो तरीके से आप इस प्रश्न को कर सकते हैं। आपके पास चाहे कितनी ही बड़ी संख्या क्यों न दी गई हो, आप उसको चुटकी में सॉल्व कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर क्या बोला है कि सैंतालीस का, कि आपका सैंतालीस का आपने निकालना है बाइनरी इक्विवेलेंट, तो आपने इसको कैसे निकालना है। तो देखिए हमारे पास सैंतालीस है तो हमने आगे से लिखना शुरू करना है, एक साइड से एक, दूसरा है दो, उसके बाद दो का दुगना कितना है चार, चार का दुगना लिखना हमने आठ, आठ का सोलह, सोलह का बत्तीस। तो इस तरीके से हम इसको लिख दिया हमने इसको, ठीक है।
एक दो चार आठ, आगे से पीछे को मतलब, ठीक है। तो अब देखिए अगर हम बत्तीस का दुगना करेंगे तो चौंसठ करेंगे, तो चौंसठ इससे क्या है वो बड़ा है, तो इसलिए हम चौंसठ को नहीं लेंगे, चौंसठ को हम रहने देंगे, ठीक है। अब दूसरी चीज़ क्या है देखिए, अब हमने यहाँ से इसकी गिनती शुरू करनी है। बत्तीस की हमें ज़रूरत है सैंतालीस तक पहुँचने के लिए, तो बत्तीस की जगह हम क्या लिख देंगे, एक लिख देंगे। इस तरीके से हमने एक लिख दिया। उसके बाद सोलह, बत्तीस प्लस सोलह कितने होते हैं, बत्तीस दस बयालीस और बयालीस छः अड़तालीस, तो हमें सैंतालीस तक पहुंचना है तो अड़तालीस तक नहीं जाना है, तो इसलिए हमने यहाँ पर क्या कर दिया, जीरो लगा दिया, ठीक है। अब आगे है आठ, तो बत्तीस और आठ कितने हुए, चालीस, ये हमें चाहिए, ठीक है, इसलिए हमने इसके नीचे एक लिख दिया, ठीक है। दूसरा है आपके पास चार, देखिए तो बत्तीस प्लस आठ हो गए थे चालीस, चालीस और चार हो गए चौवालीस, तो यहाँ पर भी हमने एक लिख दिया। उसके बाद आगे है देखिए दो, ठीक है, तो चौवालीस और दो छियालीस, छियालीस एक हमें चाहिए, ठीक है, अभी सैंतालीस तक हम पहुंचे नहीं है, और लास्ट में आपका एक आएगा, तो ये अब छियालीस और एक कितना है, सैंतालीस। तो इस तरीके से देखिए आप एक जीरो एक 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 एक, इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा, यहाँ पर एक इसमें और हमने ऐड कर देना है। तो ये था सैंतालीस का दोहरा जो समानार्थी बाइनरी इक्विवेलेंट जिसको कहा जाता है। तो इसको लिखने के लिए सिंपल आपने क्या करना था, एक दो चार आठ सोलह बत्तीस, बत्तीस चाहिए, बत्तीस सोलह होते हैं अड़तालीस, तो ये नहीं चाहिए, बत्तीस आठ चालीस और चालीस चार चवालीस, चवालीस दो छियालीस, छियालीस एक सैंतालीस, तो ये इसका सही उत्तर होगा। देखिए विकल्प नंबर चार, हालांकि एक यहाँ पर कम लिखा गया है तो इसको आपने लिख देना है। तो ये सिंपल सी इसकी ट्रिक है, आप इसको इस तरीके से ही कर सकते हैं। इससे रिलेटेड आपको चाहे कितनी भी बड़ी संख्या क्यों ना दी जाए, उसको आप बहुत ही सिंपल और बहुत ही कम समय में निकाल सकते हैं। तो दूसरा तरीका भी है इसको करने का, अगर आपको इस तरीके से समझ नहीं आ रहा है तो आगे वाले लेक्चर में हम उसको उस तरीके से भी करेंगे। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह है। देखिए रूसा के निम्न में से क्या उद्देश्य हैं? तो देखिए रूसा आर यू एस ए राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, ठीक है, कब इसकी इसको लाया गया था, ये 2013 में इसको लाया गया था, ठीक है। और इसके उद्देश्य क्या क्या हैं, देखिए यहाँ पर लिखा है सरकारी संस्थाओं की समग्र गुणवत्ता में सुधार करना, तो ये सही है। गुणवत्तापूर्ण संकायों की पर्याय उपलब्धता सुनिश्चित करना, ये भी बिल्कुल सही है। और नेक्स्ट है आपका वर्तमान स्वायत्त महाविद्यालयों के उन्नयन के माध्यम से नई संस्थाएं सृजित करना। तो जितने भी है आपके सभी क्या हैं इसमें, इसके उद्देश्य माने गए हैं। चलिए यहाँ पर अगली स्लाइड में हम देख लेते हैं कि जो आपका रूसा है या राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान है, उसकी जो कौन-कौन सी मुख्य विशेषताएं हैं वो मैंने यहाँ पर रख दी हैं। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट के माध्यम से पढ़ सकते हैं, आप चाहे वीडियो को पॉज करके भी इन चीज़ों को पढ़ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसके पश्चात आपका जो अभिकथन और तर्क वाला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। देखिए ये कहते हैं कि उच्च शिक्षा का प्रयोजन विद्यार्थियों में आलोचनात्मक और सृजनात्मक चिंतन योग्यता को बढ़ावा देना है, ठीक है। तो ये बात क्या है, ये बात सही है। दूसरा जो इसके तर्क इन्होंने क्या दिया है कि इन योग्यताओं से कार्यस्थापन सुनिश्चित होता है। तो दोनों ही कथन अपने आप में सही हैं, लेकिन आपका जो तर्क है वो आर जो है वो ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, जिस चीज़ को इसमें कहा गया है। हालाँकि दोनों ही चीज़ें इसमें क्या हैं, सही हैं। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। तो अभिकथन और तर्क वाला एक या दो प्रश्न आप देखते हैं कि यूजीसी नेट फर्स्ट पेपर में जरूर पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपको इनको भी पढ़ना है बिल्कुल अच्छे तरीके से। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या सत्रह है। देखिए, कक्षा में एक संप्रेषक का विश्वास स्तर किससे निर्धारित होता है? तो ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और कई बार इसको परीक्षा में पूछा गया है, ठीक है, कि एक संप्रेषक या कक्षा में एक टीचर का जो विश्वास स्तर है वो किससे निर्धारित होता है। तो ये होता है आपका नज़र मिलाने से, जिसको हम आई कॉन्टैक्ट कहते हैं, ठीक है। तो आई कॉन्टैक्ट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कक्षा संप्रेषण में, ठीक है। तो अतिशयोक्ति के प्रयोग से तो नहीं किया जा सकता उसका विश्वास, है ना, आवाज़ के स्तर से भी नहीं होगा, हालाँकि हो सकता है उतना, लेकिन सबसे ज़्यादा आई कॉन्टैक्ट हमारा संप्रेषण में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए, दो पाँच दस सत्रह छब्बीस सैंतीस और इससे अगली संख्या क्या होगी? तो देखिए इस तरीके के जो लुप्त संख्या भी आपको निकालनी आनी चाहिए और इसके अलग-अलग तरीके हैं, हर दिन हम अलग-अलग तरीकों से ही प्रश्न लाएँगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले है दो, अगर आप इसको इस तरीके से करेंगे एक गुना एक कितना होता है एक, प्लस इसमें एक कर देंगे तो ये हो जाएगा दो, ठीक है। फिर उसके बाद दो दूनी चार, चार प्लस एक पाँच, ठीक है। ठीक वैसे ही आपका तीन गुणा तीन प्लस एक करते जाएँगे तो इस तरीके से आता रहेगा। और छः गुना छः देखिए, या पाँच, चार गुना चार सोलह प्लस एक सत्रह, है ना। ठीक उसके बाद पाँच गुना पाँच प्लस एक छब्बीस और छः गुना छः प्लस एक सैंतीस। अब आएगा सात गुना सात प्लस एक उनचास और एक पचास, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर क्या होगा, पचास होगा। ये पहले वाला तरीका था। दूसरा क्या है देखिए, दो प्लस दो, दो के बाद क्या है, पाँच है, तो इसमें कितना है, तीन का गैप है। उसके बाद आगे क्या है, पाँच का गैप आ जाएगा, क्यों, दस तक पहुँचने के लिए, ठीक है। फिर इसके बाद सात का गैप है तो ये सत्रह है। तो देखिए तीन पाँच सात, सात के बाद नौ है, सत्रह नौ कितना है, छब्बीस, छब्बीस के बाद ग्यारह का है तो ये सैंतीस का आ जाएगा, ठीक है। तो ग्यारह के बाद आपका कितने का गैप आएगा, तेरह का आएगा और इस तरीके से ये पचास आ जाएगा, ठीक है। तो दो तरीके से ये था, इस तरीके से इस प्रश्न को रखा गया है। आप किसी भी चीज़, किसी भी तरीके से इस प्रश्न को कर सकते थे, है ना, बहुत ही सिंपल है। और ऐसे ही अलग-अलग तरीकों से प्रश्न पूछे जाते हैं हर बार, और हर दिन हम नए-नए तरीकों से प्रश्न आपके बीच में लाते रहेंगे। तो चलिए इसका जो सही उत्तर है देखिए वो फिफ्टी होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क उपकरण नहीं है? तो कंप्यूटर, जो आईसीटी से यह प्रश्न रखा गया है, यहाँ पर देखिए कि कौन सा जो नेटवर्क है उपकरण नहीं मान, माना जाता है। नेटवर्क उपकरण, तो देखिए राउटर है तो ये तो नेटवर्क उपकरण है, हब को भी हम नेटवर्क उपकरण में लेते हैं और यह है दूसरा आपका सीपीयू, तो ये नहीं आता है इसमें, और स्विच भी आपका नेटवर्क उपकरण है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर कौन सा होगा, ये होगा विकल्प नंबर तीन सीपीयू। तो चलिए अब थोड़ा थोड़ा इनके बारे में जान लेते हैं कि राउटर क्या है, हब क्या है और सीपीयू और स्विच क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए प्रमुख नेटवर्क उपकरण आपके स्विच हैं। स्विच एक ऐसा नेटवर्किंग डिवाइस होता है जो कि नेटवर्क में डिवाइस को एक दूसरे के साथ कनेक्ट होने में मदद करता है। ठीक है, तो नेटवर्क डिवाइस को ये मदद करने में, कनेक्ट करने में क्या करता है, मदद करता है, जिसको जिससे कि वो डेटा का क्या करता है, ट्रांसफ़र नेटवर्क में कर सकें। ये नेटवर्क स्विचेस पूरी तरह से आइडेंटिकल होते हैं नेटवर्क हब्स के समान, लेकिन एक स्विच ज़्यादा इंटेलिजेंट होती है हब की तुलना में। तो ये वाली लाइन आपने याद रखनी है कि जो स्विच है वो ज़्यादा इंटेलिजेंट होती है किसकी तुलना में, हब की तुलना में। हालांकि ये दोनों ही क्या है, नेटवर्क उपकरण है, लेकिन ज़्यादा जो इंटेलिजेंट किसको माना जाता है, ये हब को माना जाता है। तो यहीं से हमें पता लग रहा है कि हब भी क्या है, ये प्रमुख नेटवर्क उपकरण है। इसके बाद है देखिए यहाँ पर हब के बारे में देख लेते हैं। हब एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि एक नेटवर्क कनेक्शन को मल्टीपल कंप्यूटर्स में स्प्लिट करता है। ठीक है, एक डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर के जैसा होता है। जब एक कंप्यूटर इंफॉर्मेशन के लिए रिक्वेस्ट करता है किसी एक नेटवर्क से या एक स्पेसिफिक कंप्यूटर से, तब ये उस रिक्वेस्ट को सेंड करता है हब को एक केबल के माध्यम से। तो ये चीज़ है हब के हब के लिए कि कौन-कौन सी चीज़ें इसमें होती हैं और हब क्या है। ठीक है, चलिए आगे अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात जो स्विच है, ठीक है, सॉरी राउटर है। तो राउटर क्या है, ये भी एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो जो दो या दो से अधिक कंप्यूटर नेटवर्क को क्या करता है, जोड़ने का काम करता है। यह सूक्ष्म हार्डवेयर नेटवर्किंग डिवाइस होते हैं जो नेटवर्क के रूप में डेटा को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाते हैं। राउटर जो है वायर या वायरलेस दोनों तरीकों से कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं, आपने देखा भी होगा, है ना, राउटर लगे होते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, आपका प्रमुख नेटवर्क उपकरणों में से माने जाते हैं। तो इस तरीके के प्रश्नों के लिए भी आपने अब तैयार रहना है, क्योंकि कई तरीके से प्रश्न बनते हैं आपके आईसीटी से। आईसीटी से आप देखते हैं कि आपके जो फुल फॉर्म्स हैं, एब्रीविएशंस हैं, वो पूछी जाती हैं, है ना, तो उसको भी आपको याद रखना है। चलिए आगे हम देख लेते हैं अब सीपीयू। सीपीयू तो आप सब लोग जानते ही हैं कि क्या होता है, कंप्यूटर का इसको मस्तिष्क कहा जाता है, है ना, सेंट्रल प्रोसेस यूनिट इसका पूरा नाम है। हिंदी में अगर बात बोले तो केंद्रीय परिचालन तंत्र इसको कहते हैं। ठीक है, तो जो जो चीज़ें हैं वो आपने एक बार देख लेनी है, या चाहे आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो वो भी हम कुछ एक समय में आपको प्रोवाइड कर देंगे। चलिए इसके पश्चात अब हम देख लेते हैं निम्नलिखित में निम्नलिखित ग्रीन हाउस गैसों में कौन सी वायुमंडल में लघुत्तम समय तक ठहर पाती है। तो आपका जो प्रश्न ये पूछा गया है, देखिए पर्यावरण से है कि ग्रीन हाउस गैसों में कौन सी जो वायुमंडल में लघुत्तम समय तक ठहर पाती है, तो इसका जो सही उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर तीन, मीथेन। तो ये थे दोस्तों आज के दस क्वेश्चन। अगर इन दस प्रश्नों में मुझसे कोई गलती हो गई है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमारे साथ साझा कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।